Hello aspirants, I welcome you all at even coaching centre. आज की क्लास में हमको nuclear power plants करने करने हैं। अभी कितने nuclear power plants ऐसे हैं जो ऑपरेशनल हैं, ऑलरेडी काम कर रहे हैं, और कितने ऐसे हैं जो फ्यूचर में आने वाले हैं, कितने अंडर कंस्ट्रक्शन हैं, इन सब चीजों के ऊपर हमें बातें करनी है। ठीक है, हम देखेंगे कि कौन-कौन से रिएक्टर्स भारत में पहला बना है, कौन सा nuclear power plant ऐसा है जो हाईएस्ट कैपेसिटी का है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो क्लास को शुरू करते हैं। देखो, भारत के अंदर 22 न्यूक्लियर रिएक्टर हैं और 7 nuclear power plants हैं। रिएक्टर और प्लांट्स में क्या फर्क है? रिएक्टर का मतलब ये होता है, रिएक्टर का मतलब क्या होता है, रिएक्टर का मतलब क्या होता है, ऐसे यूनिट्स बनी हुई है। एक पावर प्लांट में बहुत सारे रिएक्टर्स हो सकते हैं, ये, ये जैसे अलग-अलग रिएक्टर्स हैं, यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, और इस तरीके से ये मिलके एक प्लांट बन गया। तो ऑब्वियस है न्यूक्लियर रिएक्टर ज्यादा होंगे और nuclear power plant कम होंगे। तो 22 न्यूक्लियर रिएक्टर हैं जो अभी काम कर रहे हैं और 7 nuclear power plant हैं जो भारत के अंदर बिजली को जनरेट कर रहे हैं। ठीक है, टोटल 6780 मेगावाट ऑफ nuclear power produce की जा रही है। एक और reactor Kakrapar atomic power project का जनवरी 2021 में ग्रिड से जोड़ दिया गया है। अब इसके बाद न्यूक्लियर पावर जो है, देखो भारत के अंदर सबसे ज्यादा बिजली कोयले से बनती है, कोल से बन रही है, सोलर पावर से बन रही है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी से बन रही है। जो न्यूक्लियर पावर है वो पांचवें स्थान पे आता है, यानी फिफ्थ लार्जेस्ट सोर्स है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का न्यूक्लियर पावर। ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इसका जो रॉ मटेरियल है ना वो भारत के अंदर नहीं होता है, इसके रिजर्व्स अपने पास नहीं है, हमको ये फॉरेन से इंपोर्ट कराने पड़ते हैं। और सबसे ज्यादा अपने को जो सप्लाई दे रहा है रशिया, वो देश है जो अपने को सबसे ज्यादा सप्लाई दे रहा है। ठीक है, तो ये क्या कह रहा है कि 2021 के डाटा देखें तो 22 रिएक्टर हैं, ठीक है, और 80% भारत का जो प्लांट लोड फैक्टर है वो 6780 मेगावाट का, वो ये ऑपरेशन, ये 22 रिएक्टर्स उठा रहे हैं। इनमें से 18 हैवी वाटर रिएक्टर है और 4 लाइट वाटर रिएक्टर है। हैवी वाटर या लाइट वाटर क्या होता है इसको देख लो। देखो आप लोगों ने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा H two O, D two, D two O. D two O क्या होता है? ड्यूटीरियम, ये हैवी वाटर कहलाता है। इसको हम क्या करते हैं, जब फिजन होता है न्यूक्लियर पावर के अंदर क्या होता है, दो प्रोसेस हो सकती है एनर्जी जनरेशन की, या तो फ्यूजन जिसको हम संलयन कहते हैं, या फिजन जिसको हम विखंडन कहते हैं। दोनों से ही एनर्जी जनरेट होती है। लेकिन फ्यूजन में जो एनर्जी जनरेट होती है वो अपने कंट्रोल से बाहर है, अभी तक मनुष्य उसको कंट्रोल नहीं कर सका है। पर फिजन के अंदर यानी विखंडन में जो एनर्जी निकलती है, न्यूक्लियस टूटने से जो एनर्जी निकलती है, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं।
और अगर आपको सिविल पर्पस के लिए न्यूक्लियर पावर का यूज करना है तो आपको जो कंट्रोलर है वो लगाने पड़ेंगे, मतलब आपको एनर्जी कंट्रोल करनी पड़ेगी, नहीं तो डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। एटॉमिक बॉम्ब, उसके अंदर अनकंट्रोल्ड एनर्जी निकल रही है और वो डिस्ट्रक्शन लेके आता है, लेकिन हमको सिविल पर्पस के लिए करना है, बिजली बनानी है, तो हम उसको कंट्रोल्ड वे में यूज करेंगे। और कंट्रोल करने के लिए कूलेंट लगते हैं, यानी कहाँ पे कूलेंट हैवी वाटर यानी डी टू ओ का यूज किया जाता है, ऐसे 18 रिएक्टर हैं और 4 रिएक्टर ऐसे हैं जहां पे लाइट वाटर का यूज किया जाता है। ठीक है, तो जो न्यूक्लियर रिसर्च के फादर हैं भारत में, जिन्होंने न्यूक्लियर रिसर्च को सबसे पहले पहल दी थी, उनका नाम था होमी जहांगीर भाभा। तो इनको father of nuclear research in India कहा जाता है, होमी जहांगीर भाभा। अब इसके बाद, इसके बाद नेक्स्ट, एशिया का पहला nuclear power reactor, I am talking about reactor not plant. ठीक है, पहला रिएक्टर कौन था? ये भारत के अंदर था और ये एशिया का पहला था, जिसका नाम था अप्सरा रिसर्च सेंटर। ये मुंबई के अंदर बना था 1956 में। 1956 अप्सरा रिसर्च सेंटर एशिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर था। उसके बाद भारत के अंदर यूरेनियम रिजर्व नहीं है, ये हमने बातें की, हमने रशिया से ये इंपोर्ट करना पड़ता है, मेजर सप्लायर हमारा रशिया है। अब देखो क्या होता है, न्यूक्लियर पावर के अंदर अलग-अलग आइसोटॉप्स का यूज होता है। ठीक है, आइसोटॉप्स का यूज होता है, तो कौन-कौन से आइसोटॉप्स यूज किए जाते हैं? यूरेनियम 235, यूरेनियम 233 और प्लूटोनियम, प्लूटोनियम 239। ठीक है, सबसे ज्यादा यूज किसका हो रहा है? सबसे ज्यादा यूज यूरेनियम 235 का होता है। यूरेनियम 233 को हम और एफिशिएंटली यूज कर सकें, इसके ऊपर अभी रिसर्च चल रही है। लेकिन दुनिया का, पूरी दुनिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर जिसने U two thirty three, uranium two thirty three isotope का यूज करके बिजली बनाई, वो भारत के अंदर ही था, कामिनी के नाम से, कलपक्कम मिनी रिएक्टर के नाम से, जो चेन्नई तमिलनाडु के अंदर था। ठीक है, ये पहला है दुनिया के अंदर जिसने सबसे पहले, अ, बिजली बनाई यूरेनियम 233 का यूज करके। इसको याद रखोगे। ठीक है, रिएक्टर्स हैं ये। इसके बाद कौन-कौन से न्यूक्लियर रिएक्टर इंडिया के अंदर हैं जो ऑपरेशनल हैं, उनके बारे में एक बार बात कर लेते हैं। मैं थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ इसको। देखो, सबसे पहले आप देख रहे हो नरोरा। नरोरा कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश के अंदर, बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन जो है वो गंगा नदी के किनारे, ये Uttar Pradesh Narora atomic power station Uttar Pradesh के अंदर है। उसके बाद इधर आ जाओ आप लोग राजस्थान की तरफ। राजस्थान के अंदर है रावत भाटा। राजस्थान जिसको हम रावत भाटा पावर स्टेशन भी कहते हैं, बात एक ही है, रावत भाटा। ये सबसे हैवी, ये, ये फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट था जिसने हैवी वाटर का यूज किया था। प्रेशराइज्ड हैवी वाटर का यूज करने वाला पहला जो आपका न्यूक्लियर पावर प्लांट था वो Rawat Bhata atomic power station ही था, जिसको राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन कहा जा रहा है। फिर गुजरात के अंदर नीचे नीचे इधर आ जाओगे, काकरापार एटॉमिक पावर स्टेशन है। महाराष्ट्र के अंदर तारापुर पावर स्टेशन है। ये भारत का पहला फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट था।
First nuclear power plant, reactor पूछे तो अप्सरा और प्लांट पूछे तो तारापुर, प्लांट पूछे तो तारापुर। 1969 में बन गया था ये। कब बन गया था? 1969 महाराष्ट्र के अंदर बन गया था। फिर उसके बाद और नीचे चलते हैं तो कर्नाटका के अंदर है कैगा। कर्नाटका के अंदर कौन सा? कायगा। क क से याद रखना, कायगा कर्नाटका के अंदर। तमिलनाडु में एक तो मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन है जिसको आप कलपक्कम के नाम से भी जान रहे हो, और एक है Kudankulam nuclear power plant. Highest capacity अभी भारत के अंदर हाईएस्ट कैपेसिटी वाला न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सा है? कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट की हाईएस्ट कैपेसिटी है। ठीक है, तो इन सब बातों को हम एक बार देख लेते हैं। देखो, सबसे पहले Kakrapar atomic power station Gujarat के अंदर है। कैपेसिटी उधर देखते रहना, सारी की कैपेसिटी याद नहीं करनी, सिर्फ हाईएस्ट कैपेसिटी वाला कुडनकुलम है ये याद रखना है। कलपक्कम जिसको मद्रास कह रहे हो तमिलनाडु के अंदर है, 1984 में आया था। Narora atomic power station Uttar Pradesh के अंदर है। Kaiga nuclear power plant Karnataka में है। राजस्थान एटॉमिक पावर प्लांट 1973 में बना राजस्थान के अंदर, जिसको रावत भाटा भी कहा जा रहा है, रावत भाटा एटॉमिक पावर स्टेशन, और ये हैवी वाटर को यूज करने वाला पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट था। तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन ये महाराष्ट्र के अंदर है, सबसे पहले बना था 1969 में, पहला पावर प्लांट भारत का तारापुर महाराष्ट्र के अंदर। Kudankulam nuclear power plant Tamil Nadu, highest capacity इसकी है। ये सात न्यूक्लियर पावर प्लांट भारत के अंदर ऑपरेशनल है। ये हैं जो फ्यूचर प्रोजेक्ट्स हैं, फ्यूचर में ये सब आएँगे, ठीक है। एक मिनट, पर उससे पहले अंडर कंस्ट्रक्शन वाले हम कर लेते हैं। अंडर कंस्ट्रक्शन कौन कौन से हैं? मद्रास के कलपक्कम के अंदर कुछ और यूनिट्स लगाई जा रही है 500 मेगावाट कैपेसिटी को इनहेंस करने के लिए, ठीक है। उसी पावर के, उसी पावर प्लांट के अंदर कुछ और यूनिट्स लगाई जा रही है मद्रास कलपक्कम में। राजस्थान जो रावत भाटा वाला है वहां पे भी कुछ और यूनिट्स ऐड की जा रही है। काकरापार के अंदर भी कुछ और यूनिट और कुडनकुलम के अंदर भी कुछ और यूनिट्स जो है वो शामिल की जा रही है। उसके बाद नेक्स्ट जो है फ्यूचर के अंदर कौन कौन से प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। तारापुर महाराष्ट्र के अंदर कुछ और यूनिट्स लगेंगी, मद्रास तमिलनाडु में, कायगा कर्नाटका में, चुटका, चुटका मध्य प्रदेश के अंदर कुछ और प्लांट्स लेके आ रहा है, कुछ और रिएक्टर्स लेके आ रहा है। गोरखपुर हरियाणा, ये नॉर्थ इंडिया का पहला, नॉर्थ इंडिया का पहला न्यूक्लियर पावर रिएक्टर होने वाला है गोरखपुर हरियाणा में। गोरखपुर हरियाणा 2800 मेगावाट कैपेसिटी वाला, ठीक है। भीमपुर मध्य प्रदेश, भीमपुर मध्य प्रदेश के अंदर अभी एक और पावर प्लांट लगेगा। माही बांसवाड़ा राजस्थान, माही बांसवाड़ा राजस्थान, ठीक है। हरिपुर वेस्ट बंगाल के अंदर, वीरादी गुजरात के अंदर या मीठी विरदी जिसको कह रहे हैं गुजरात के अंदर, कोवादा आंध्र प्रदेश के अंदर और जैतापुर महाराष्ट्र के अंदर। तो ये भविष्य के अंदर फ्यूचर प्रोजेक्ट्स हैं जो भारत के अंदर अभी स्टार्ट होने वाले हैं, फ्यूचर में स्टार्ट होने वाले हैं। अभी के लिए सात ऑपरेशनल है और बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं, ठीक है। इसके बाद आप लोगों के लिए क्वेश्चन क्या है आज का, अच्छा इनकी डिटेल्स भी तो देखनी है, डिटेल्स देखते हैं इनकी। कलपक्कम जो है वो भारत का पहला indigenously constructed nuclear power station है जो भारत ने खुद से बनाया है। कलपक्कम कहाँ पे है? तमिलनाडु, ठीक है। इंडिया का पहला fully indigenously constructed nuclear power है। काकरापार ये कौन सी नदी के किनारे है? ये तापी इन गुजरात, ठीक है, तापी नदी के किनारे है, तो काकरापार। उसके बाद रावत भाटा, रावत भाटा चंबल नदी के पास है, नियर राणा प्रताप सागर डैम, ठीक है। ये पहला प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है। भाटा से बाठा याद रखो, भाठा कहते हैं ना हरियाणा में भाटा, भाई बाठा मारेंगे वो हैवी होता है, तो हैवी वाटर रिएक्टर वाला रावत भाटा। तारापुर महाराष्ट्र के अंदर है, तारापुर महाराष्ट्र के अंदर है, 1969 में बन गया था और ये भारत का पहला, भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट था। उस समय की हाईएस्ट कैपेसिटी थी इसकी 1400 मेगावाट की, आज तो कुडनकुलम है उस समय की, ठीक है। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट है नरोरा। नरोरा उत्तर प्रदेश के अंदर है, गंगा नदी के किनारे, बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में, ये मैंने आपको बताया। कुडनकुलम ये तमिलनाडु में है, अंडर कंस्ट्रक्शन, मतलब रशियन असिस्टेंस से बनने वाला है, रशियन असिस्टेंस। हाईएस्ट कैपेसिटी है इस पावर प्लांट की, इस पावर प्लांट की हाईएस्ट कैपेसिटी है, ठीक है, 2000 मेगावाट की। अभी इसके अंदर कुछ और यूनिट्स लगाई जा रही है रशिया की मदद से, फिर इसकी कैपेसिटी और इनहेंस हो जाएगी। अब ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सा है? रावत भाटा, तारापुर, नरोरा या कुडनकुलम? आंसर आपको देना है, ठीक है, करेक्ट आंसर आप बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में। अब एक और बात, रिवर्स की जो वीडियो है वो मैंने जब आपको टीसीएस फाइव इयर्स के करवाए हैं उसके अंदर कंप्लीट करवाया हुआ है। रिवर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोग कर लीजिए, आपको वहां से ही बहुत हेल्प मिल जाएगी। उसके बाद एक जो है नेशनल पार्क्स और biosphere reserve, national parks and biosphere reserve जो हैं वो भी मैंने आपको टीसीएस वाली सीरीज में कराया हुआ है। ज्योग्राफी की पहली वीडियो आई थी अपनी नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व वाली, वहां से आप सारे नेशनल पार्क मैंने वहां बताए हुए हैं, सारे बायोस्फीयर रिजर्व, सारे टाइगर रिजर्व्स बताए हुए हैं, उस वीडियो को कर लेना, ठीक है। तो आपके दो स्टैटिक जीके के ये पोर्शन ऑलरेडी आपको यूट्यूब पे ही मिल जाएंगे, ठीक है। ये हम लोगों ने कर लिए, टेम्पल्स वाला हमने हमने कर लिया है। टेम्पल्स में मुझसे थोड़ी सी मिस्टेक्स हो गई हैं, I am sorry for that. एक तो वो वैद्यनाथ वाला झारखंड के अंदर है वो, ठीक है, और एक वो शक्तिपीठ और ज्योतिर्लिंग, उन दोनों में मैंने कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया था, that is वो मेरा गलत था, आप लोग सही हो बिल्कुल कि वो उन जो मैंने बताया वो शक्तिपीठ होते हैं, ठीक है। तो आप लोग टेम्पल्स वाली देख सकते हो। उसके बाद हम लोगों ने ये न्यूक्लियर पावर प्लांट कर लिए, सी पोर्ट्स आप लोगों ने कर लिए होंगे, महारत्ना नवरत्ना कर लिए हैं आप लोगों ने, ठीक है। तो स्टैटिक जीके के इंपॉर्टेंट यूँ तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं, पर अभी के लिए जो सबसे ज्यादा एफिशिएंट मुझे लगे वो मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। So thank you so much. इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में करना। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।